हाय, चलिए देखते हैं रॉक पेपर सिजर्स का गेम कैसे पाइथन प्रोग्राम में लिखा जा सकता है। आई होप आपने कुछ ट्रायल्स किए होंगे और अगर वो सक्सेसफुल हुए हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, अगर नहीं सक्सेसफुल हुए हैं तो भी कोई बात नहीं है। हाँ, बट अगर आपने ट्रायल ही नहीं किया है तो थोड़ा मुश्किल है। तो प्लीज़ अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो इस वीडियो को अभी पॉज कीजिए और ये प्रोग्राम लिखने की कोशिश कीजिए। लॉजिक मैंने पिछले वीडियो में आपको समझाया हुआ है। तो चलिए देखते हैं रॉक पेपर सिजर्स का गेम कैसे लिखा जाए। सबसे पहले तो हम कोई प्रिंट स्टेटमेंट दे देंगे, welcome to rock paper scissors game. एक मैं न्यू लाइन दे देता हूं with this slash n, then print करते हैं एंटर योर चॉइस। ठीक है, न्यू लाइन देख के मैं लिख देता हूं वन फॉर रॉक, फिर न्यू लाइन देख के मैं लिखता हूं टू फॉर पेपर, और फिर एक न्यू लाइन देके लिखता हूं थ्री फॉर सिजर्स। ठीक है, देखते हैं ये कैसे दिखेगा। इस तरह से ये हमारे सामने दिखेगा। ये थ्री के पहले का स्पेस जरूरी नहीं है। अगले लाइन पे हम क्या करेंगे, यूजर से एक चॉइस लेंगे। So let's say a is equal to int input, enter your choice और स्पेस। अब क्या होगा, अब आपने जो कुछ भी दिया है बिटवीन वन टू थ्री वो एंटर ए नंबर के वेरिएबल में चला जाएगा। सबसे पहले तो हम चेक कर लेते हैं if a is less than zero और if a is greater than three. इसका मतलब क्या है, print invalid choice, try again. अगर जीरो से बड़ा और तीन से छोटा है या तीन तीन से बराबर है तो यानी कि एल्स में हम हमारा पूरा कोड लिखेंगे। अब यूजर से तो इनपुट आ गया है, ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब कंप्यूटर से इनपुट लेना है। So let's say b is equal to random dot rand int one comma three. Okay, थोड़ा सा उसको ड्रामेटिक करने के लिए क्या करते हैं, प्रिंट कंप्यूटर थिंकिंग और यहां पे डिले दे देते हैं, टाइम डॉट स्लिप थ्री सेकेंड। ये दोनों लाइब्रेरीज हमें यहाँ पे इंपोर्ट करनी पड़ेंगी, हमने की नहीं है। इंपोर्ट टाइम, इंपोर्ट रैंडम।
तीन सेकंड का टाइम ले लेते हैं। अब आपको पास, अब आपके पास बी में आ गया है कंप्यूटर का चॉइस, ए में आ गया है यूजर का चॉइस। अब आप कंपैरिजन करने के लिए रेडी हो। अगर ए और बी सेम है, समान है, इक्वल है, तो इसका क्या मतलब हुआ? It's a tie. उसके पहले हम प्रिंट भी कर देंगे कि आपने क्या एंटर किया है और कंप्यूटर ने क्या एंटर किया है। Print you have entered, comma देके प्रिंट कर देते हैं, या हमें पता नहीं है क्या है, तो let's check. If A is equal to equal to one, print you have entered rock. Similarly अगर आपने दो दिया है, मैं बहुत ही लंबे तरीके से कोड लिख रहा हूं, it means you have entered paper, और अगर आपने तीन दिया है it means you have entered scissors. Similarly computer के चॉइसेस प्रिंट कर देते हैं कि कंप्यूटर ने क्या दिया है। बस यहां पे हमें बी चेक करना है और यू की जगह कंप्यूटर लिखना है। B is equal to one मतलब कंप्यूटर। कॉपी पेस्ट करते हैं, हो गया। यूजर के चॉइस प्रिंट हो गए, कंप्यूटर के चॉइस प्रिंट हो गए। अब अगर दोनों सेम है तो ये टाई हो गया, अदरवाइज अब यहां पे हमें सिर्फ लिखना है। अब देख लीजिए क्या है, एक न्यू फाइल लेते हैं, यहां पे मैं मेरे चॉइसेस लिख देता हूं। एक है रॉक, टू है पेपर, थ्री है सिजर्स। मतलब अगर आपने, हम सिर्फ एक यूजर के पर्सपेक्टिव से देखते हैं, इफ अगर आपने यानी कि मैंने दिया है one, okay, so if A is equal to equal to one and B is equal to equal to two, ये एक कंडीशन होगी, मतलब मैंने एक दिया और कंप्यूटर ने टू दिया, दोनों भी वन रहने वाली कंडीशन तो है नहीं क्योंकि हमने वो पहले ही चेक कर ली। अब मैंने एक दिया और कंप्यूटर ने दो दिया, मतलब मैंने रॉक दिया और कंप्यूटर ने पेपर दिया, इस केस में क्या हुआ, आई विन। फिर क्या है, if A is equal to equal to one and B is equal to equal to, sorry, अगर कंप्यूटर पेपर देता है तो कंप्यूटर विन। अब मैंने रॉक दे दिया और अगर कंप्यूटर ने दे दिया सिजर्स तो आई विन।
हो गया। अब ये हो गया, अगर मैं एक देता हूं तो के दोनों कंडीशन। उसी तरह से आप लिख दो आपके बाकी की कंडीशंस, और वो सारे के सारे आप यहां पे एंड करके लिख सकते हो। बता देता हूं अब कंप्यूटर विन के कौन से सिचुएशन है। अगर मैंने एक दिया और कंप्यूटर ने दो दिया, मतलब रॉक और पेपर अगर होता है तो कंप्यूटर जीत गया। एंड इस तरह से आप कंडीशंस को मिक्स कर सकते हो। चलो इतना कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं, सिंपल तरीके से लिखने की कोशिश करते हैं। तो सिंपल तरीके से कैसे लिखेंगे? If A is equal to equal to 1 and B is equal to equal to 2, इसका मतलब क्या है? Computer wins. रॉक और पेपर मतलब पेपर विंस, रॉक और सीजर्स मतलब यू विन। ये दो कंडीशन हो गए। ऐसे और कौन से कंडीशन है? सारे के सारे लिख दीजिए। अब एक कंडीशन ये है कि आपने दिया दो, यानी कि आपने दिया पेपर, कंप्यूटर ने दिया एक, यानी कि rock, it means you win. आपने दे दिया <clears throat> पेपर और कंप्यूटर ने दे दिया scissor, it means computer wins. फिर से ले लेते हैं, सारे कंडीशन समझ जाएंगे आपको, बस कंफ्यूज मत होइए इसमें, इतनी भी मुश्किल नहीं है चीजें, बस हम अलग-अलग कंडीशंस इवैल्यूएट कर रहे हैं। देखिए अब यहां पे क्या ले लिया, अगर आपने दे दिया है तीन, मतलब आपने दे दिया है सीजर, और अगर कंप्यूटर ने दिया है रॉक, तो डेफिनेट सी बात है कि रॉक विंस, यानी कि कंप्यूटर विंस। और अगर आपने दे दिया है सीजर और कंप्यूटर ने दिया है paper, it means you win. सारे कंडीशंस इसमें हमने ले लिए। आपका रॉक कंप्यूटर का पेपर सीजर, आपका पेपर कंप्यूटर का रॉक सीजर, आपका सीजर कंप्यूटर का रॉक पेपर, और अगर सेम है तो वो तो हमने ऑलरेडी इवेल्युएट कर लिया है यहां पे। ठीक है, चलिए रन करके देखते हैं प्रोग्राम सही है या नहीं। <clears throat> एंटर योर चॉइस। अभी मैं मेरी चॉइस देता हूं रॉक। ठीक है, अब क्या है, आपने दे दिया है रॉक, कंप्यूटर ने दे दिया है सीजर, यू विन, यानी कि मैं जीत गया। चलिए फिर से ट्राई करते हैं। अब की बार मैं देता हूं पेपर, कंप्यूटर थिंकिंग, आपने पेपर दिया, कंप्यूटर ने सीजर दिया, अब की बार कंप्यूटर जीत गया।
ऐसा नहीं होगा क्या कि कभी टाई नहीं होगा? डेफिनेटली होगा। डिपेंड करता है कि रैंडम नंबर जनरेटर क्या नंबर जनरेट करता है। अब मैंने तीन दिया, कंप्यूटर ने रॉक दिया, फिर से कंप्यूटर जीत गया। थोड़ी देर तक अगर आप ट्राई करते रहो एक ही नंबर देके, तो डेफिनेट सी बात है एक बार तो कहीं पे तो भी आपका टाई होने वाला है। You have entered scissor, computer entered scissor, यानी कि ये टाई हो गया। हमने प्रिंट नहीं किया है क्या? सेम कंडीशन, ओके, हमने सेम कंडीशंस को इवैल्यूएट ही नहीं किया है, कर लेते हैं। If A is equal to equal to B, print it's tie. चलिए फिर से कोशिश करते हैं। मैंने दे दिया सीजर, कंप्यूटर ने दे दिया पेपर, यानी कि मैं जीत गया। मैंने फिर से दिया सीजर, फिर से कंप्यूटर ने दिया पेपर, फिर से मैं जीत गया। कंप्यूटर को कुछ थोड़ा ट्राई करना चाहिए। फिर से मैं देता हूँ सीजर, कंप्यूटर ने भी एंटर कर दिया scissor, and it's a tie. Program को अच्छे से देखिए, कॉपी पेस्ट प्लीज मत कीजिए इसको। ये कोड खत्म होने के बाद, ये वीडियो होने के बाद आप खुद से एक बार लिखने की कोशिश कीजिए। जब तक के प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक के कुछ भी फायदा होने वाला नहीं है, इसलिए अच्छे से समझिए कि प्रैक्टिस ज़रूरी है। जानबूझकर थोड़े कंफ्यूजिंग इफ कंडीशंस यहाँ पे दिए गए हैं, बात को समझिए। इसको और भी सिंप्लीफाइड तरीके से लिखा जा सकता है। ये सारी कंडीशंस एक जगह पे भी लिखी जा सकती है जहाँ पे कंप्यूटर जीत जाए और आप जीत जाए, बट मैंने वैसा नहीं किया बिकॉज मैं जानबूझकर चाहता हूँ कि थोड़ा सा आपको ट्विस्ट करके प्रोग्राम दूं ताकि आप सोचने पे मजबूर हो जाओ और थोड़ा सा इस पे सोच विचार करके प्रोग्राम लिखिए। ये हो गया आपका रॉक पेपर एंड सिजर्स का game. Please try it on and tell me how it goes for you. Thank you for watching this video.